हाँ जी, तो आप सभी को पता चल चुका है, रिजल्ट आ चुका है। सुबह आठ बजे ही रिजल्ट आ गया था, परंतु और तमाम टीचर्स ने आपको रिजल्ट भी बताया, हमने भी आपको लाइव रिजल्ट निकाल के भी बताया था। लेकिन मेन मुद्दा ये था विद्यार्थियों के लिए कि सर कट ऑफ कितनी रहेगी, क्योंकि रिजल्ट ने सबको संशय में डाल दिया था। भाई रिजल्ट इस बार बहुत ही बेहतरीन आया था, कुछ बच्चों के लिए निराशाजनक भी रहा, कुछ बच्चों के लिए बेहद ही शानदार भी रहा। रिजल्ट होता ही ऐसा है देखो, और रिजल्ट कुछ बच्चों के लिए लाभदायक भी होता है, किन्हीं घरों के अंदर खुशियां लेके आता है, किसी घर के अंदर दुख आता है। लेकिन रिजल्ट से ये जरूर पता चलता है कि हमने मेहनत कितनी की थी। इस बार के रिजल्ट का तो दरअसल ये हुआ, पेपर इजी आ गया था, तो कई बच्चे जिन्होंने हार्ड पेपर की तैयारी की थी उनका थोड़ा सा कहीं ना कहीं संतुलन गया है। और कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनका पहला एग्जाम था और पहले एग्जाम के अंदर संभवतः गलतियां होती है, निराश होने की आवश्यकता नहीं है। आपका जिंदगी का पहला एग्जाम था। देखिए एक जो परीक्षा होती है वो पूरी जिंदगी निर्धारित नहीं करती है, और ये तो एक पात्रता परीक्षा थी। इस पात्रता परीक्षा से आपको जिंदगी नहीं आने वाले। स्पेशली तो मैं यही बात करने आया था कि रिजल्ट कैसा रहेगा और कट ऑफ कितनी रहेगी। वैसे तो कट ऑफ पे हम लोगों ने सुबह से काफी बातें की थी, परंतु कई बच्चों के सवाल थे कि सर पहली जो कॉलेज है वो उसकी चॉइस कितने नंबर पे मिल जाएगी, हम लोगों को डाइट कितने नंबर पर मिल जाएगी, वो सारी बातें थी। दूसरा, तमाम आप सभी बच्चे मेरे भाई बहन हो, छोटे या बड़े जो भी हो, जिस तरीके से हो मेरे अपने, आपका प्रतिज्ञा परिवार है। मैंने कभी नहीं कहा प्रतिज्ञा एक संस्था है, प्रतिज्ञा एक परिवार है और आप लोग उसका हिस्सा हो। तो जिन विद्यार्थियों के 300 नंबर आए थे मैं उनको अकेला नहीं छोड़ सकता। इस समय के अंदर उनको क्या करना है ये बताना मेरा दायित्व है और वही बताने के लिए मैं अभी जो है आप लोगों के सामने रूबरू हुआ हूं। वैसे तो एक बार सोचा था कि किसी ना किसी तरीके से लाइव लूं क्लास को, परंतु लाइव लेने के जो है इतनी काबिलियत नहीं बची थी। सुबह से लगातार क्लासेस ले रहा था आप लोगों के लिए। अब जो है मैं चाहता था कि आप लोगों को जानकारी दूं। तो देखिए जानकारी देने का उद्देश्य यही है कि 300 प्लस वाले बच्चों को क्या करना है, और दूसरा जिन बच्चों ने सिलेक्शन लिया है, भाई परीक्षा तो होती ही ऐसी है, किसी के घर में खुशियां आएगी, किसी के यहाँ पर निराशा होएगी, तो उस निराशा को दूर करना है। मैं वास्तविकता में बताऊंगा कि जिनके 300 नंबर आए थे उनको अब क्या करना होगा, क्या उनका भी कोई चांस है क्या किसी तरीके से कॉलेज मिल जाएगी, या फिर जिन बच्चों के 400 प्लस नंबर आए हैं, मोस्टली तो ये था। देखिए ये जो परीक्षा रही थी, इस परीक्षा के अंदर दरअसल बच्चों के जो नंबर आए हैं वो आए हैं लगभग 400 के आसपास, ठीक है। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन बच्चों के नंबर रह गए 380 के आसपास है। तो देखिए ये जो 380 वाला आंकड़ा था ना, पूरी परीक्षा के अंदर बैठे थे अपने 6.50 लाख लोग जो है इसके अंदर बैठे थे, यानी साढ़े छह लाख लोगों ने परीक्षा दी थी। और ये जो 380 नंबर आए हैं, ये नंबर आए हैं लगभग पाँच लाख विद्यार्थियों को छोड़कर एक लाख बच्चों के जो है ये नंबर आए हैं। यानी कहीं ना कहीं जो था इन बच्चों ने पाँच लाख बच्चों से के साथ में कंपटीशन फाइट किया और उन पाँच लाख बच्चों को पीछे छोड़ा है। एक लाख बच्चों के नंबर आए हैं, तीन सौ अस्सी से ऊपर जो नंबर आए हैं। तो देखिए सीटें मुझे पता है कि पूरी की पूरी टोटल इसके अंदर अपनी छब्बीस हजार सीटें हैं लगभग। हर साल दो सौ तीन सौ बढ़ती है तो छब्बीस हजार दो सौ ढाई सौ बढ़ जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ने वाली है सीटें। तो इनमें से इतने बच्चों के अब एक लाख, फिर भी कहोगे सर इतने बच्चे तो रह ही गए, मुझे भी पता है इतने बच्चे रह गए हैं, बाकी के छह पॉइंट पच्चीस लाख बच्चों का क्या होगा सर ये भी तो बताइए। छह पॉइंट पच्चीस लाख जो बच्चे हैं उन्हें बिल्कुल निराश होने की आवश्यकता नहीं है, मैं पूरा बताऊंगा। देखिए मैंने स्टार्टिंग से ही कहा था कि मैं आप लोगों के साथ में हूं, सभी मेरे छोटे भाई बहन हैं, प्रतिज्ञा परिवार एक परिवार है ना कि कोई संस्था, आप लोगों के साथ में हमेशा रहा है और आज भी आप लोगों के साथ में खड़ा है। सबसे पहले तो उन तमाम बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं जिन बच्चों के जो है 400 प्लस नंबर आए हैं। और कट ऑफ के ऊपर भी मैं बात करूंगा। अभी कट ऑफ सबसे मेन मुद्दा तो यही है कि सर कट ऑफ क्या रहने वाली है, कट ऑफ पे भी मैं बात करूंगा। दरअसल पहले जो हमारे टॉपर्स थे हमारे प्रतिज्ञा परिवार की तरफ से ऑफलाइन के अंदर हमारे निन्यानवे प्रतिशत बच्चों का जो रिजल्ट रहा वो 400 प्लस रहा, क्योंकि देखिए हम बच्चों ने मेहनत की थी, बहुत ही शानदार तरीके से मेहनत की। ऑनलाइन हमारे पास में 500 से ज़्यादा बच्चे थे और उनके अंदर भी लगभग निन्यानवे प्रतिशत बच्चों का रिजल्ट 400 और नंबर से पार ही रहा था। लेकिन उनका क्या, जिन बच्चों के जो है 400 से कम रह गए थे, काफ़ी बच्चे ऐसे भी थे जिनके 300 से भी कम रह गए। ऐसे मैंने अभी जब रिजल्ट चेक कर रहा था, रिजल्ट चेक करने में तो तमाम राजस्थान के बच्चे मेरे साथ थे, लगभग पंद्रह हजार बच्चों ने सुबह से मेरे को बताया कि सर हमारे इतने नंबर आ रहे हैं, हमारा ये हो गया। तो उन तमाम आंकड़ों के बाद में जो आप लोगों के लिए कट ऑफ आई वही इस वीडियो के अंदर मायने रखती है, वही कट ऑफ मैं इस वीडियो के अंदर लेके आया हूं। देखिएगा सबसे पहले यदि मैं बात करूं, हमारा जो टॉपर रहा था, चार पांच हमारे टॉपर्स रहे, हमारे लगभग सात आठ बच्चों के 500 प्लस नंबर रहे, तो उनका मैं नाम लेना चाहूंगा। मनोज चौधरी 538 नंबर के साथ में हमारी संस्था से इसने टॉप किया, ऑफलाइन स्टूडेंट था। उसके अलावा अनिकेत, इसने 528 नंबर हासिल किए। सपना गुजर, इसने 517 नंबर हासिल किए। काव्य चौधरी 516, रामस्वरूप 514 और पूनम फगेड़िया ने 509 नंबर। ये तमाम वो बच्चे थे जिन्होंने एग्जाम देने जाने से पहले मेरे को कहा था कि सर थोड़ा सा डर लग रहा है। देखिए डर सबको लगता है, कई बच्चों के एक दो बच्चे इनमें से ऐसे भी थे जिन्होंने मुझे बताया कि सर, जैसे कि मनोज कुमार की, सर मेरे पंद्रह क्वेश्चन फर्स्ट टाइम मैंने दिया था, इस वजह से गलत हो गए। कोई बात नहीं, आपके पंद्रह क्वेश्चन गलत हुए हैं। आप सभी को पता है रीजनिंग थोड़ी आसान आई थी, सभी बच्चों का एवरेज जो स्कोर रहा वो वन रहा। लगभग जिन बच्चों के 400 ओ प्लस नंबर है, यानी कहीं ना कहीं बेहद ही आसान थी। टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर सभी बच्चों का लगभग निन्यानवे के आसपास रहा एवरेज, तो वहां पे उनका कम था। अभी मैं कट ऑफ पे यदि बात करना चाहूं, मैंने स्पष्ट कहा है कि एक लाख बच्चों के 380 से ज्यादा आए हैं। कितने बच्चों के? एक लाख बच्चों के 380 से ज्यादा नंबर आए हैं। जबकि अपनी सीटें कितनी है यहाँ पे, तो सीटें अपनी छब्बीस हजार ही है अभी। अब इन छब्बीस हजार के अलावा यदि मैं बात करता हूं तो सर आप कहोगे कि सर हमारे फिर बाकी बच्चों का क्या होगा, बाकी जो चौहत्तर हजार बच्चे बच चुके हैं उनका क्या होगा, क्या उनको सीटें नहीं मिलेगी क्या? देखिए सबसे पहले तो कोई निराशा वाली बात नहीं है, उनके लिए द्वार बंद नहीं हुए हैं। मैं पहली बात तो यही बताना चाहूंगा। पहले आप लोगों को कट ऑफ बता देता हूं, जो जो बच्चे कट ऑफ जानने आए हैं उनको कट ऑफ बताता हूं, उसके बाद में मैं बात करूंगा कि जो बाकी के चौहत्तर हजार बच्चे हैं वो क्या कर सकते हैं अब कि इनसे पहले नौकरी लग जाए, क्योंकि bstc तो दो साल की होने वाली है। क्या bstc दो साल की डिग्री होगी, उसके बाद में आप लोग जो है दो साल के बाद में आप लोगों का जो है रीट की वैकेंसी आएगी, फिर थर्ड ग्रेड के रीट प्री क्लियर होने के बाद में आपको रीट मेंस क्लियर करनी है। परंतु नौकरी लगने के सबसे ज्यादा चांस तो इन चौहत्तर हजार बच्चों के पास है। ये चौहत्तर हजार यदि दिल से मेहनत करेंगे तो इनसे पहले नौकरी लगेंगे। वो रास्ता भी मैं आपको बताऊंगा। पहले देखिए हम कट ऑफ के ऊपर बात करते हैं। कट ऑफ की यदि मैं बात करूंगा ना तो देखिएगा कट ऑफ जो रही है, पहले मैं आप लोगों के साथ में मेल वर्क की बात करूंगा। मेल वर्क की कितनी रहने वाली है, वैसे तो ज्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, मेल और फीमेल के अंदर पांच से छह नंबरों का रहेगा। लेकिन जनरल की यदि मैं बात करता हूं कि जनरल की कट ऑफ कितनी रहेगी, तो जनरल की देखिएगा 450 प्लस नंबर, 420 प्लस नंबर है, उन बच्चों का सिलेक्शन जनरल के अंदर 100% हो जाएगा। अब आप कहोगे सर कि फर्स्ट चॉइस हमारी पहली वरीयता यानी हमारी इच्छा के अकॉर्डिंग कॉलेज कितने नंबर पे मिलेगी, तो आपकी इच्छा अनुसार जो है आपकी जो कॉलेज है इच्छा अनुसार ये कितने नंबर पर मिलेगी, तो बेटा ध्यान रखिएगा 450 नंबर 450 प्लस होंगे जनरल में, तब तो आपको आपकी इच्छा अनुसार मिल जाएगी। वरना यदि सीधी सी कॉलेज की बात करो कि अदर डिस्ट्रिक्ट्स में सर या फिर हमारे होम डिस्ट्रिक्ट्स में कहीं पे भी हमारी पसंद के अलावा भी कॉलेज कहाँ पे मिल कितने नंबर पे मिलेगी, तो 420 नंबर पे मिल जाएगी आसानी से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने क्या कहा था, केवल एक लाख बच्चों का ही है, जबकि मैं बात करूं ना तो लगभग चालीस हजार बच्चों के जो है वो अपने 400 प्लस नंबर है, ज्यादा के नहीं है। मैं बार बार यही कहे जा रहा था आप लोगों को कि ज्यादा बच्चों के नहीं है, ये जो नंबर आए हैं 400 प्लस ये बहुत कम बच्चों के आए हैं, बाकी बच्चे 350 से 400 के बीच में ही अटक चुके हैं। वो मैंने आप लोगों को बताया था एक आंकड़ा। देखिए जनरल के बाद में यदि ओबीसी की मैं बात करता हूं ओबीसी वालों को भी बड़ी टेंशन थी कि सर कितना आ, क्या रिजल्ट रहेगा। तो देखो ओ, ओ, कितना क्या ओबीसी का जो रिजल्ट रहने वाला है वो 415 प्लस जिनके आ रहे हैं उनका ओबीसी के अंदर आ, आपको कॉलेज मिल जाएगी। और यदि यहीं पे ओबीसी की मैं बात करूं कि सर हमारी इच्छा अनुसार कॉलेज हमें चाहिए तो कितने नंबर होने चाहिए कि हमारी फर्स्ट चॉइस से फर्स्ट हम जहां पर कॉलेज लेना चाहते हैं अपनी इच्छा से पहली लिस्ट के अंदर अपनी इच्छा की कॉलेज मिले, तो उसके लिए ओबीसी में मान के चलिए कि आपके 430 नंबर होने चाहिए। बाकी यदि सिलेक्शन की बात करूं कि सर हमारा पहली लिस्ट के अंदर कॉलेज मिल जाए तो कॉलेज बेटा आपको मिल जाएगी। यदि आपके 415 प्लस नंबर है तो आपको कॉलेज मिल जाएगी, बिल्कुल भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके अलावा यदि मैं बात करूं आपके साथ में एमबीसी की या फिर आपके दो ईडब्ल्यूएस की, दोनों की एक साथ बता रहा हूं, ये दोनों ईडब्ल्यूएस वाला काफी जो है विवादों के अंदर भी रहता है और काफी संशय में भी रहता है ये वाला रिजल्ट। दरअसल ईडब्ल्यूएस के तो कई बच्चों के पास में क्या ना, जिनके सर्टिफिकेट बन चुके हैं, कई उन्हें बनवाने को दिए हुए थे, वो यहाँ पे आके एक लफड़ा डाल देते हैं, इसलिए ईडब्ल्यूएस का और एमबीसी का एकदम सेम सा रहेगा, ध्यान रखना। 410 के आसपास कट ऑफ रहेगी। ईडब्ल्यूएस के आप 411 के आसपास मान लेना, 411 प्लस एक दो नंबर का अंतर हो सकता है, उससे ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा, क्योंकि ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है जो होनी चाहिए। और मान के चलिए जिन बच्चों के इन कैटेगरी से हैं और 420 प्लस नंबर आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा 420 प्लस नंबर आएंगे तब ही उनको फर्स्ट चॉइस की कॉलेज मिलेगी, इस बात का ध्यान रखना। बाकी फर्स्ट चॉइस की कॉलेज मिलने की उम्मीद मत रखना 420 में, सच कह रहा हूँ, सच के सिवा यहाँ पे कुछ नहीं चलता है। मैंने भरोसा जीता है विद्यार्थियों का, अब वो इसी आधार पे जीता है कि उन्होंने विश्वास किया और मैं उनके विश्वास पे खरा उतरा। देखिए ईडब्ल्यूएस के बाद में यदि मैं बात करता हूं तो फिर दो कैटेगरीज बचती है अपने पास में, एक तो एससी और एसटी, तो इनको ज्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है। एससी का मैं बता दूं, जिन विद्यार्थियों के 400 नंबर हैं एससी के अंदर 400 प्लस, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। देखिएगा पेपर कई बार मैं बार बार कहता हूं इजी आने का नुकसान दे जाता है। कभी एक समय था जब एससी वालों के 360 के अंदर हो जाया करते थे सिलेक्शन, आज से दो साल पहले 360 में ऐसी कैटेगरी के बच्चों का सिलेक्शन हो जाता था, पर इस बार पेपर हार्ड आया, हार्ड आने से बच्चों को भी नुकसान और इजी आने से बच्चों को नुकसान हुआ और वो नुकसान इसी बार देखने को मिला। देखो ऐसे की जो है 400 पे आपको कॉलेज मिल जाएगी और यदि आपके 415 के आसपास नंबर हैं तो आपको पहली कॉलेज मिल जाएगी। पांच नंबर इसमें बढ़ा लीजिएगा, कम कर लीजिएगा, ये आपके ऊपर है, बाकी इसके आसपास ही हमारी कट ऑफ रहने वाली है। यदि मैं यहीं पे बात करता हूं किसकी, एसटी की, तो एसटी की मान के चलिएगा तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे प्लस जिन बच्चों के आ रहे हैं, मैं अभी मेल कैंडिडेट्स की बात कर रहा हूं, 390 वाले आसानी से कॉलेज मिल जाएगी। 390 के पाँच नंबर कम कर लेना, पाँच ज़्यादा मान के चल लेना, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, लेकिन पाँच कम वाले हैं तो उनका दूसरी तीसरी लिस्ट में नंबर आ जाएगा, लेकिन आ जरूर जाएगा, ध्यान रखिएगा। आपको यदि फर्स्ट चॉइस और अपनी वरीयता के अनुसार यानी आपको चॉइस चाहिए ही चाहिए, यदि उसकी मैं बात करूं तो वो आपको मिलेगी लगभग मान के चलिएगा 405 से 410 के बीच में आपके नंबर है, तो आपको आपकी चॉइस फर्स्ट चॉइस की जो कॉलेजेज है वो मिल जाएगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का कि आपके इतने पर जो है आपको कॉलेज मिल जाएगी। ठीक है, तो इस बात का एकदम अच्छे से ध्यान रखना। ये मेल वर्क की एक कट ऑफ मैंने उनकी इच्छा के अनुसार कॉलेज कितने पे मिलेगी ये भी बता दिया है। इसके अलावा उन बच्चों के जो है क्या होगा आ, उनकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ यानी सिलेक्शन सिलेक्शन कितने में हो जाएगा वो भी मैंने आप लोगों को एकदम विस्तार से बता दिया। आगे देखिए मैं बात करूंगा, मैंने क्या कहा, मैं बात करूंगा किसके ऊपर, इस बात पे भी बात करूंगा कि बच्चों के जो है जिन बच्चों के 300 नंबर आए हैं उनको क्या करना होगा अब। तो देखिए आगे एक बार महिला वर्ग की जो है मैं आप लोगों के साथ में बात कर लेता हूं, फीमेल की महिला वर्ग की जो कट ऑफ है वो कितनी रहने वाली है। तो महिला वर्ग की यदि मैं बात करता हूं, देखिएगा सबसे पहले तो वही जनरल का मेन मुद्दा आ जाता है कि जनरल की कट ऑफ कितनी रहने वाली है सर। तो जनरल की देखिएगा भाई, आपकी जो जनरल की कट ऑफ है एक्सपेक्टेड वो 399 प्लस नंबर होने चाहिए, यानी मान के चलिए 400 नंबर आपके होंगे तो ही आपका सिलेक्शन होगा। जनरल के साथ में ये थोड़ा सा आ, मुश्किल है, आ, लेकिन आपको फर्स्ट चॉइस इच्छा अनुसार कितने पर मिलनी चाहिए। तो इच्छा अनुसार की यदि मैं बात करूं तो इच्छा अनुसार जो कॉलेज मिलेगी वो आपको मिलेगी भाई मान के चलिएगा 420 प्लस पर, 420 नंबर तो आपके होने चाहिए, तब जाके आपको जो है इच्छा अनुसार कॉलेज मिल जाएगी, फर्स्ट चॉइस मिल जाएगी। बात करूं ओबीसी की, तो ओबीसी की जो फीमेल्स है इनका नंबर ज़्यादा कम नहीं करना, चार तीन सौ तिरानवे प्लस नंबर जिनके रहेंगे ओबीसी फीमेल वर्ग के तो उनका सिलेक्शन होएगा। और यदि इच्छा अनुसार की मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो 415 मान के चलिएगा, 415 प्लस नंबर होंगे ना तब ही आपको इच्छा अनुसार कॉलेज मिलेगी, ये आपके जिले के अंदर आपके आसपास की कॉलेज तभी मिलेगी, वरना फिर आपको ऑल राजस्थान करना है, ऑल राजस्थान में कहीं भी आपको टिकाया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा यदि मैं बात करता हूं ईडब्ल्यूएस की और साथ में एमबीसी की यदि मैं बात करता हूं तो देखिए दोनों की कटौती मैं कह रहा हूं फीमेल्स वर्ग के अंदर भी लगभग लगभग बराबर जाएगी। तीन सौ सत्तासी के आसपास जिन बच्चों की कटऑफ रहेगी वो सेम रहने वाली है, तीन सौ सत्तासी प्लस पांच नंबर कम कर लीजिएगा, पांच नंबर ज्यादा कर लीजिएगा, इसके अलावा कट ऑफ नहीं जाने वाली है, ध्यान रखिएगा। देखिए ये जो कट ऑफ है इसके अंदर इच्छा अनुसार आप चाहते हो तो 300 आप लोगों के पिचानवे प्लस नंबर होने चाहिए, तीन सौ पिचानवे प्लस नंबर होने चाहिए, मान के चलिएगा तीन सौ पिचानवे क्या आप 400 नंबर ही मान के चलिएगा, यदि इच्छा अनुसार चाहिए आपको तो 400 प्लस नंबर आपके होने चाहिए, तब ही महिला वर्ग को जो है इच्छा अनुसार वाली जो है कॉलेज मिलेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आ, मैं बात करता हूं वही एससी और एसटी के फिर वर्ग रह चुके हैं। एससी एसटी की मैं वापस कह रहा हूं तीन सौ तिरासी के आसपास जिनके एससी में नंबर है फीमेल वर्ग के अंदर, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। और तीन सौ पिचहत्तर के आसपास एसटी के अंदर जो महिला वर्ग की जो है उनका सिलेक्शन हो जाएगा। पहले मैंने जब आपने एग्जाम दी थी उस वक्त मैंने आपको तीन सौ पैंसठ के आसपास बताया था एसटी का, परंतु अब ध्यान रखिएगा थोड़ा सा पेपर की वजह से इस बार देखना तीन सौ तिरासी और तीन सौ पिचहत्तर के आसपास रहेगी। और आपका तीन सौ नब्बे के आसपास यदि आप दोनों के ही नंबर आते हैं, दोनों ही कैटेगरीज की, बहुत कैटेगरीज की मैं बात कर रहा हूं, तीन सौ नब्बे नंबर के आसपास आते हैं तो आपको जो है इच्छा अनुसार कॉलेज मिलेगी। यदि तीन सौ नब्बे नंबर आते हैं तो ही आपकी फर्स्ट चॉइस की बात है। अब देखिए मैं उन बच्चों के साथ में भी बात करना चाहूँगा, मेनली तो वही बच्चे, मैंने कहा था आ, मैं जो है तीन सौ साठ वाले बच्चों को भी कॉलेज मिल सकती है। दरअसल ये कॉलेज कैसे मिलेगी उसकी यदि मैं बात करूं, सबसे पहले तो आ, मुश्किल है, थोड़ा सा आ, मुश्किल है ये पथ, आ, कोई सौ में से एक बच्चे को मिल सकती है, ये ध्यान रखिएगा। इसका ऐसा है कि यदि कोई बच्ची जो है फीमेल वर्ग से है या फिर विधवा कोटे से, विधवा कोटे का मान के चलना, देखिए विधवा कोटे की या फिर विकलांग कोटे की विडो, ठीक है, विधवा या फिर विकलांग जो कोटे की है उनकी मैं बात कर रहा हूँ, विधवा और विकलांग कोटे की, तो इनकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो कितनी, या फिर एक्स आर्मी मैन की जो है, एक्स सर्विस मैन की मैं बात करता हूँ, पूर्व सर्विस मैन की, तो ये जो कट ऑफ रहने वाली है इन लोगों की, इनकी जो कट ऑफ रहेगी लगभग मान के चलिएगा आपकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो तीन सौ पच्चीस के आसपास रहेगी। अब देखिए तीन सौ साठ वालों का सिलेक्शन कैसे होगा, bstc के अंदर एक लिस्ट नहीं आती है, तीन तीन लिस्टें आती है और उन तीन लिस्टों के अंदर यदि कोई वैकेंट खाली रहते हैं पद तो, और आप लोग काउंसलिंग करवाते हैं तो आपका सिलेक्शन होने के चांस बनते हैं थोड़े से। क्या आप लोग ऑल राजस्थान करके आते हो, कॉलेजेस भर के आते हो तो आपके चांस बनते हैं। बात करूं मैं उन तमाम विद्यार्थियों की जिन बच्चों का क्या है अभी क्या करना है कि तीन सौ प्लस ही नंबर आए हैं सर हमारे, तो उससे ज़्यादा नहीं आए हैं, तीन सौ से कम नंबर वाले हैं, तो उनके लिए बेहद ही ज़्यादा निराशा है। और मैं स्पष्ट है उन बच्चों को कहना चाहूँगा कि यदि आप छह सौ में से पचास प्रतिशत नंबर भी नहीं लेके आए हैं तो कहीं ना कहीं आपको तैयारी की आवश्यकता है, बेहद ही ज़्यादा आवश्यकता है आपको तैयारी करने की, और आपको अब तैयारी करनी है। यदि दो हज़ार चौबीस से को बेहतरीन बनाना है तो तैयारी करनी पड़ेगी। और जिन विद्यार्थियों के तीन सौ नंबर हैं उनको बिल्कुल निराश होने की आवश्यकता नहीं है, आपके सामने सुनहरा अवसर पड़ा है, सितंबर लास्ट और अक्टूबर के अंदर आपकी एग्जाम है, ठीक है। आपने अच्छे नंबर लेके आए हो, आप फाइट किए आपने एग्जाम, आप इसके अंदर आपकी जीके तैयार कर लो, ठीक है। उसके अलावा रीजनिंग वगैरह आपका सब कुछ वही सेम सा पैटर्न है, बस जीके मेरे साथ में पढ़ो, मैं आपकी तैयार करवा के दूंगा जीके, ठीक है। आपको निराश होना नहीं है, bstc कोई बड़ा मुश्किल नहीं है, हो गया तो हो गया, चलो जाने दो उसको, जो हो गया सो हो गया। अब आप जीके तैयार कर सकते हो, रीजनिंग तैयार कर सकते हो, हिंदी तैयार कर सकते हो इसी समय, और जो सीईटी आ रही है उस सीईटी के अंदर बेहतरीन नंबर ला सकते हो भाई। सीईटी है, सीईटी दो हज़ार चौबीस और सीईटी दो हज़ार चौबीस के बाद में आपके सामने एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी आ रही है। आप सभी को पता है, एक तो पटवार की आ रही है, ठीक है, उसके अलावा एलडीसी की नई भर्ती आ रही है, ठीक है, तो ये दो तीन भर्तियां, उसके अलावा भी आपके सामने एक और दिसंबर के अंदर पशु परिचर की भर्ती पड़ी है, ध्यान रखना, पशु परिचर की भी कर सकते हो आप आ, केवल, ठीक है। इन तीनों की तैयारी करो ना, आप bstc वाले से पहले नौकरी लग जाओगे, ठीक है। और भी कई भर्तियां आएगी bstc के अंदर, तो दो साल आपको कॉलेज जाना है, अभी तो दो साल मेहनत करोगे कॉलेज में, कॉलेज में कई बच्चों के बैक रह जाते हैं, जो अच्छा अच्छा पढ़ के जाते हैं उनके भी बैक रह जाते हैं, क्योंकि कॉलेज में इतना अच्छा नहीं कर पाते हैं वो, ठीक है। तो अभी तो बहुत लंबी कॉलेज के बाद में कब उनके रीट प्री आएगी, रीट प्री के बाद में रीट मेंस देंगे, तब जाके नौकरी लगेंगे bstc वाले। तो आपको जो है नौकरी करनी है तो अभी देखिए ट्राई करिए, आपके सामने सीईटी पड़ा है और सीईटी की तैयारी हमारा प्रतिज्ञा परिवार मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपए के अंदर करवा रहा है आपको पूरा course live from class room से जो है वीडियो आएंगे, राजस्थान की बेहतरीन फैकल्टी द्वारा पढ़ाया जा रहा है। अभी मैंने कहा हमारे 500 प्लस बच्चे ऑनलाइन थे, जिनमें से निन्यानवे प्रतिशत बच्चों का रिजल्ट 400 प्लस रहा। आप लोगों ने लाइव मेरे साथ जुड़े हुए थे तब भी कमेंट देखे होंगे, तो कहीं ना कहीं भरोसा है। हमारे पास डेढ़ सौ से ज़्यादा बच्चे एक एक बैच में थे और तीन तीन बैचेज हमारे चल रहे थे ऑफलाइन। मैंने कहा उनमें भी निन्यानवे प्रतिशत बच्चों के रिजल्ट जो है 400 प्लस रहा था। तो कहीं ना कहीं बच्चों का जो है भविष्य हम लोगों ने संवारने का काम किया, उनका विश्वास था और उस भरोसे पे हम लोग कायम रहे। आप भी एक बार भरोसा करके देखिए। देखिए फीस कई टीचर्स ऐसे कहेंगे तीन सौ निन्यानवे में तैयारी कर लो, मैं कहता हूं तीन सौ निन्यानवे में वो ऐसी क्वालिटी देंगे, हम आपको हर चीज बेहतरीन देंगे, टेस्ट सीरीज साथ में देंगे, आपको ऑफलाइन रिकॉर्डेड हर तरीके की क्लासेस देंगे, फ्री के नोट्स देंगे, हर चीज दे रहे हैं मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपए के अंदर। और राजस्थान की सबसे बेहतरीन जो है फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है। ऐसा कोई भी नहीं है जो अनएक्सपीरियंस हो, सब एक्सपीरियंस है टीचर है, सब ने एक एक भर्तियां निकाली है बहुत ही शानदार तरीके से। तो उन टीचर्स के माध्यम से पढ़ने का आपके पास में मौका है, इस मौके को मत चूकिए। देखिए थोड़े से पैसे पाँच सौ निन्यानवे लग रहे हैं, मुझे पता है काफी टीचर्स तीन सौ निन्यानवे में ही देते हैं, परंतु आप क्वालिटी पर भरोसा कीजिए ना। आपने हमारे साथ में भरोसा किया है हम पे, तो हम आपके लोगों के साथ में गलत नहीं करेंगे। तो विद्यार्थियों देखिए मैंने आप लोगों को सबको बताया है, जिनका अच्छा रिजल्ट रहा उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और अब मैं चाहता हूं आप लोगों से जो है आज्ञा लूं। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान। मिलता हूं एक और वीडियो के अंदर।